Okay, good morning all. Welcome to Learners Academy. Chapter number 5 for you. The next chapter in our session. वैसे हम सीक्वेंस में ही चल रहे हैं, बट अभी चैप्टर नंबर 4 को स्किप करके एक बार चैप्टर नंबर 5 कर रहे हैं, उसके बाद चैप्टर नंबर 4 देखते हैं। वैसे चैप्टर नंबर 4 एक ही फ्लो का चैप्टर है, उसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है। और चैप्टर नंबर 5 एक इंट्रोडक्टरी चैप्टर है। आप ने एनालाइज किया होगा कि हर साल कुछ ना कुछ चीज़ ऐसी आती है जो बिल्कुल नहीं होती है। जैसे 10th class में ट्रिग्नोमेट्री नहीं आई थी, तो 11th class में से जो चीज़ें नहीं आने वाली है उनमें से एक ये नई चीज़ है। हालांकि और भी चीज़ें नई हैं 11th class में, कुछ चीज़ें पिछली क्लास चीज़ का प्रोसीड आगे फर्दर पार्ट होती है। जैसे हमने 10th class में सीखा एपी, तो उसका फर्दर पोर्शन आएगा आपके बाद जीपी, एपी उसका फर्दर प्रोग्रेस आएगा, प्रोग्रेशन आएगा जीपी, ठीक है ना। तो ये तो है जो पिछले साल से कंटिन्यू किया है, और कुछ टॉपिक्स होते हैं जो बिल्कुल नए होते हैं ना। अब देखो इसमें से आप कहोगे सर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस तो पुराना टॉपिक है, क्योंकि 10th class में सीखा है हमने, लेकिन वहां पे क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में हमने कुछ चीजें ऐसी थी जो वहीं पे छोड़ दी थी। हमने कहा था कि ये हमारे कोर्स में नहीं है, जब 11th में आएगा तब देखेंगे। तो वो कुछ चीजों में से एक चीज है कॉम्प्लेक्स नंबर्स। तो बेसिकली ये वाला पार्ट बिल्कुल नया है। ये वाला पार्ट आपने आज से पहले कभी डिटेल में नहीं सीखा। कभी छोटे मोटी जगह जैसे मैं ही बता देता हूँ कभी कि बेटा ये अभी नहीं आएगा, ये 11th में आएगा तब देखेंगे, ऐसे बता दिया हो तो बात अलग है। बाकी डिटेल में हमने इसको आज से पहले नहीं पढ़ा। Is this clear? तो हेडिंग डाल लिया आप लोगों ने complex numbers and quadratic equation, सबने हेडिंग डाली, ओके। चलिए अब बात करते हैं, पहले कुछ जनरल बातचीत करते हैं इसको स्टार्ट करने से पहले, ठीक है। देखो जनरल बातचीत करते हैं। देखो हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन सीखी थी, आपको याद हो, पहले इसी के बारे में बताता हूँ जो हमने सीखी थी। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन कुछ इस फॉर्मेट की होती थी, a x square plus b x plus c equal to 0, होती थी नहीं होती थी, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के हमने कुछ तरीके सीखे थे, ठीक है, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, ठीक है, फैक्टराइजेशन मेथड, और एक तरीका और था जिसको अपन बोलते थे कंप्लीटिंग the square. ये तीन मेथड से अपन ने इसके क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना सीखा था। तो जो मैं बेसिक मेथड है जो हम जनरली यूज करते हैं क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, उसकी बात कर रहा हूँ। तो देखो हमने x के रूट्स निकालने सीखे थे जो कुछ ऐसे निकलते थे, याद है? याद है क्या? जिसको अपन श्रीधर आचार्य मेथड भी बोलते हैं, याद है? डिवाइडेड बाय 2, बोलो याद है कि नहीं? ठीक है, अब ध्यान से सुनना, इसमें ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है, इसको कहा जाता था डिस्क्रिमिनेंट। क्या कहा जाता था? जिसको अपन लेटर डी से डिनोट कराते थे, याद है कि इसको क्या कहा जाता था? डिस्क्रिमिनेंट। अब अगर ये डिस्क्रिमिनेंट कैसा है, इस पर बहुत सारी चीजें बेस जो होती थी। अगर ये ग्रेटर देन 0 है तो अपन कहते थे क्या? टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स, याद है? और अगर ये इक्वल टू 0 है तो अपन कहते थे टू इक्वल रियल रूट्स। और अगर गलती से ये लेस देन 0 हो जाता था तो अपन क्या कहते थे? No real root. B square minus 4ac अगर इक्वल टू 0 हो जाता था तो कहते थे इक्वल रियल रूट्स, और b square minus 4ac in case अगर ये लेस देन 0 हो जाता था तो अपन क्या कहते थे?
क्या कहते थे बोलो? No real root. तो देखो ये वाला जो केस है ये हम सॉल्व करते थे, फर्दर आगे आंसर निकाल लेते थे एक्स का, इसमें भी हम सॉल्व कर लेते थे, लेकिन इसमें हम क्या करते थे याद है आपको? छोड़ देते थे। इसमें अपन क्या कर देते थे? छोड़ देते थे। अच्छा, किसी भी चीज की वैल्यू लेस देन 0 है, that means वो नेगेटिव है। क्या है वो? नेगेटिव है। That means मैं कह सकता हूँ कि b square minus 4ac क्या है? नेगेटिव। क्या है? नेगेटिव। तो b square minus 4ac जब नेगेटिव हो जाता था तो उस केस को अपन छोड़ देते थे क्वाड्रेटिक इक्वेशन में। आयुषी याद होगा आपको भी, 10th class के में अपन जब इसको जैसे सपोज करो यहाँ पे इसकी वैल्यू -5 आ गई, क्या आ गई? -5, रूट के अंदर -5 आ गई, तो अपन उसको वहीं छोड़ देते थे कि इसके आगे सॉल्व ही नहीं हो सकता था। तो उस टाइम तो टीचर्स बताते थे, हम लोग भी बताते थे कि इसको यहीं छोड़ दो, आगे देखा जाएगा इसका क्या होता था। ठीक है, तो एक्चुअली यही जो चीज हम यहाँ से छोड़ते थे ना, इसी को अब उठाना है, इसी को अब उठाना है। तो ये जो रूट के अंदर -5 आ गया ना, यही एक्चुअली मेरा कॉम्प्लेक्स नंबर है। यही एक्चुअली क्या है? मेरा कॉम्प्लेक्स नंबर है। और इसको दूसरे फॉर्म में बोलते हैं इमेजिनरी नंबर। क्या बोलते थे? क्या बोलते हैं? Imaginary number. Imaginary number क्यों बोलते हैं? क्योंकि अभी जैसे -5 का एग्जाम्पल लेते हैं, तो इमेजिनरी नंबर इसलिए बोलते हैं क्योंकि रूट के अंदर -5 आ रहा है, ऐसा नंबर रियल में एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि ऐसे कोई भी दो नंबर नहीं हो सकते जिसको उसी से मल्टीप्लाई करके, या ऐसा कोई भी एक नंबर ऐसा नहीं हो सकता जिसका स्क्वायर कर दूं तो आंसर क्या आ जाए? -5 आ जाए। तो किसी का स्क्वायर -5 होता ही नहीं है, तो फिर रूट ऑफ -5 एग्जिस्ट ही नहीं करता ना, है ही नहीं ऐसा कोई दुनिया में नंबर, तो रियल नंबर तो नहीं है ये। लेकिन सॉल्व करते करते आ रहा है तो नंबर तो है, नंबर तो है, लेकिन ये रियल नहीं है, ये क्या है? इमेजिनरी नंबर है। ठीक है, समझ आया? तो ये रूट के अंदर माइनस वाले नंबर्स क्या हैं? ये सारे के सारे नंबर्स क्या हैं? Imaginary numbers. अब इनसे कॉम्प्लेक्स नंबर्स बनते हैं। आप ये भी कह सकते हैं कि दोनों एक ही चीज है, और आप ये भी कह सकते हैं कि इन इमेजिनरी नंबर्स के पार्ट्स को लेकर क्या बनाए जाते हैं? क्या बनाए जाते हैं? कॉम्प्लेक्स नंबर्स बनाए जाते हैं। तो यहां तक जो हमने सीखा वो सब अभी तक जो भी मैंने कहा सब समझ में आया? आया समझ में कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन में हम वो जो चीज छोड़ देते थे अभी वहीं से हमको उठाना है और आगे उसको फर्दर एनालाइज करना है कि इसका आगे क्या करना होता था, इसका आगे क्या करना होता था ना। हम कह देते थे नो रियल रूट, अभी अपन रूट इसके बाद भी निकालेंगे, मतलब कहने का मतलब है b square minus 4ac का लेस देन 0 आ जाएगा, तो अपन वहां छोड़ देते थे ना, अब नहीं छोड़ेंगे। अब क्या करेंगे? आगे सॉल्व करेंगे, हम आगे सॉल्व करके बताएंगे एक्चुअली होगा क्या, इसके बाद क्या होगा सर। ठीक है, तो जितना हमने अभी मैंने आपको बताया उतना लिख लो एक बार। लिखिए, जिस लैंग्वेज में मैंने आपको पढ़ाया उसी लैंग्वेज में लिखिए ताकि आपको रिवीजन में दिक्कत ना हो। In earlier classes we studied that, in earlier classes we studied that the roots, we studied that the roots of a quadratic equation, the roots of a quadratic Of the form, किस फॉर्म की होती थी quadratic equation? A x square plus b x plus c equal to 0, इस फॉर्म की होती थी, है ना। R R R x equal to minus b plus और minus whole root of b square minus 4ac divided by 2a। ये हमने स्टडी किया है कि अर्लियर क्लासेस में जो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती थी उसके रूट्स ये होते हैं। ये तो होती थी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है, और ये होते थे उसके रूट्स। निकालने का फॉर्मूला कह दो, जैसे कह दो भाई यही रूट्स हैं हमारे, ऐसे भी कह सकता हूँ कि यही तो रूट्स हैं, फॉर्मूला कह दो या रूट कह दो, एक ही बात है। रूट का मतलब वैल्यू ऑफ एक्स, रूट का मतलब क्या होता था वहां पे? वैल्यू ऑफ एक्स, ठीक है। हम लोग पढ़ते थे आयुष्य, आपको याद हो, मूल बोलते थे, मूल, मूल है ना। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या कहते हैं हिंदी में? क्या कह सकते हैं इसको, द्विघात समीकरण। हाँ, ऐसे कुछ इक्वेशन आती थी जिसके मूल निकालते थे, तो मूल मीन्स रूट्स। ओके, ठीक है, चलो फाइन, यहाँ तक क्लियर है। अब बात करते हैं, here we studied that, here we further studied that, आगे और हम सीखे, क्या सीखे? We further studied that d equal to discriminant d equal to क्या होता था? Discriminant d, discriminant d equal to क्या होता था? B square minus 4ac होता था। इसको भी डालो ब्रैकेट में, जो मेन मेन पॉइंट्स हैं, ताकि कभी आपको रिवीजन करना पड़े तो आप ये जो बॉक्सेस बना देते हो ना, सीधे ये फटाफट देख के भी चले जाओ तो आपका रिवाइज हो जाएगा chapter. Further we studied that कि डिस्क्रिमिनेंट डी क्या होता था? B square minus 4ac होता था। And based on the discriminant, discriminant पर बेस्ड क्या चीज होती थी? We analyzed based on the discriminant, we analyzed, क्या एनालाइज किया था हमने? नेचर ऑफ रूट्स किया था ना, जैसे टू इक्वल रियल रूट्स या डिस्टिंक्ट रियल रूट्स, ये क्या है? नेचर ऑफ रूट्स ही तो है। We analyzed the nature of roots of the given quadratic equation, given quadratic equation as, और कैसे हम एनालाइज करते थे, कुछ इस तरीके से एनालाइज करते थे कि पहला केस या केस नंबर 1 कैसे एनालाइज करते थे कि d equal to b square minus 4ac अगर ग्रेटर देन 0 है तो इसका मतलब क्या होता था बोलो, टू डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट मतलब अलग अलग, डिस्टिंक्ट मतलब अलग अलग, two distinct real roots, right. अगर d equal to यानी डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू अगर exactly equal to 0 I, greater than 0 का मतलब होता है पॉजिटिव है ना, एग्जैक्टली इक्वल टू 0 आई, तो हम कहते थे क्या, two equal real roots, right, कहते थे two equal real roots. And in case वो लेस देन 0 आई, थर्ड नंबर एनालिसिस कहता था हमारा, इन केस वो लेस देन 0 आई तो हम क्या कहते थे, नो रियल रूट। क्या कहते थे, नो रियल रूट। भाई इसका कोई रियल नंबर है ही नहीं, एक्स की वैल्यू ऐसी कोई एक्स की रियल नंबर वाली वैल्यू नहीं है जिससे ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। फाइन, ठीक है, चलते हैं आगे। हो गया यहाँ तक बेटा नोट डाउन, चलें आगे। अब इसमें से पर्टिकुलरली इस केस की बात करेंगे, इस केस को हम छोड़ देते थे ना, यहां तक तो हम करते थे सॉल्व, अपन इस केस को छोड़ देते थे, उसी केस को अब उठाना है वापस और आगे फर्दर डिस्कशन करना है। Further if the roots were of case 3, तीसरे केस के अगर रूट होते थे, that is क्या, यानी no real roots, no real roots वाले केस के अगर वो होते थे तो हम छोड़ देते, नो रियल रूट। अगर ऐसा होता था तो हम क्या करते थे, then we concluded the solution, we concluded the solution of the given quadratic equation, given quadratic equation to be non-solvable, to be non-solvable। क्या लिखा हमने कि अगर केस 3 आ जाता था तो हम ये कंक्लूड करते थे कि इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सॉल्यूशन अब नॉन सॉल्वेबल है, इसको यहीं छोड़ना है, आगे नहीं बढ़ाना है, ठीक है ना। But in this class, पर इस क्लास में we will analyze the solutions of the quadratic equation even if they are of the nature of case 3, of case 3। ठीक है, क्या लिखा हमने? इस क्लास में हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन के उन सॉल्यूशंस को भी एनालाइज करने वाले हैं जो कि केस 3 से भी बिलोंग करते हैं। ऑब्वियसली केस 1 एंड केस 2 के क्यों देगा, वो तो 10th class में दिलवा दी उसने, तो इस क्लास में वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने के लिए देगा, तो ऑब्वियसली वो किसके निकलेंगे, आपके केस 3 के ही निकलेंगे, नो रियल रूट। उसमें हमको क्या करना है वो सोचना है, ठीक है, क्लियर है। अब अपन लिखते हैं कि केस 3 में जो वो डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव आता था, ठीक है ना। Now okay fine, चलो लिखो। Now when discriminant, सबके सभी बीमार हो रहे हो क्या? Discriminant d equal to b square minus 4ac is less than 0। जब ये लेस देन 0 हो जाता है, ठीक है, जब ये लेस देन 0 हो जाता है, then फिर होता क्या है, then जो हमारा रूट्स निकल के आते हैं वो कुछ ऐसे निकल के आते हैं, माइनस बी प्लस और माइनस रूट के अंदर एक नेगेटिव नंबर, यस और नो, रूट के अंदर एक बोलो नेगेटिव नंबर डिवाइडेड बाय 2 है। कुछ ऐसे फॉर्मेट में निकल के आता है हमारे रूट्स। जब वो नेगेटिव लेस देन 0 हो जाता है तो हमारे जो रूट्स होंगे वो नेगेटिव हो जाएंगे, मतलब नेगेटिव नहीं होंगे, नेगेटिव रूट्स तो चलते हैं, रूट के अंदर नेगेटिव नंबर टाइप के वो रूट्स दिखाई देंगे। तो हेयर रूट के अंदर जो ये नेगेटिव नंबर आया है, नंबर आया है, इसको हम कह सकते हैं can be defined as a complex number, as a complex number और एन इमेजिनरी नंबर और एन, इसके दो नाम हम दे सकते हैं, एक तो कॉम्प्लेक्स नंबर और एक इमेजिनरी। हालांकि complex number, imaginary number complex number का एक पार्ट है, कॉम्प्लेक्स नंबर बड़ा कॉन्सेप्ट है ना। हमारे जो रियल नंबर है ना वो भी कॉम्प्लेक्स के फॉर्मेट में हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हमारी एक्सरसाइज में क्वेश्चन भी है कि इसको कॉम्प्लेक्स नंबर की फॉर्मेट रिप्रेजेंट, जैसे मैंने कहा 3, अब 3 तो रियल है ना, 3 इमेजिनरी थोड़ा ना है, लेकिन 3 को भी आप क्या कर सकते हो, कॉम्प्लेक्स नंबर के रूप में उसको रिप्रेजेंट कर सकते हो। कहने का मतलब ये है कि जो इमेजिनरी नंबर्स होते हैं, यानी कि कौन से होते हैं, रूट के अंदर नेगेटिव नंबर्स है, root of -5, root of -7, root of -8, root of -10, ये इमेजिनरी है, केवल हमारी कल्पना में ऐसे नंबर है नहीं रियल में, है ना। तो इन नंबर्स के कॉम्बिनेशन से कॉम्प्लेक्स नंबर्स बनते हैं। उन कॉम्प्लेक्स में रियल का भी पार्ट होता है और इन इमेजिनरी का भी पार्ट होता है। उन नंबर्स में रियल का भी पार्ट होता है और इन इमेजिनरी नंबर्स का भी पार्ट होता है, दोनों का पार्ट होता है। यहाँ तक क्लियर है सारी बातें? ठीक है, चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं कि इस root of negative number, root of जो नेगेटिव नंबर आया है जिसको अपन इमेजिनरी नंबर कह रहे हैं, इसको आगे फर्दर सॉल्व कैसे करते हैं, है ना। तो हम क्या करते हैं, फर्दर रूट ऑफ, अब जैसे माइनस एक्स ही ले लो, रूट ऑफ या माइनस ए ले लो, root of minus a type का नंबर आ गया मेरे पास, आ गया, where a is a real number. वहां पे ए तो एक रियल नंबर है जैसे 3 4 5 6 7 2, और उसके आगे क्या लगा हुआ है, माइनस नंबर आया। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, can be expressed as, कैसे एक्सप्रेस कर सकते हो, देखो इसको -1 इंटू ए कर सकते हो क्या बेटा, इसको एक्सप्रेस ऐसे कर सकते हो, कर सकते हो। और इसको और आगे फर्दर सॉल्व करें तो -1 इंटू रूट ए ऐसे भी कर सकते हो, कर सकते हो। अब यहाँ पे जो ये minus root of -1 part निकला, ध्यान से सुनना, ये जो -1 रूट पार्ट निकला, ए कुछ भी हो, 3 4 5 6 7 8 कुछ भी हो, ये माइनस रूट ऑफ -1 तो इसमें से अलग किया जा सकता है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर सपोज करो मेरे पास रूट ऑफ -5 है, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, root of -1 into root of 5 कर सकता हूँ। सपोज करो मेरे पास है रूट ऑफ -10, तो इसको भी मैं -1, इसमें से रूट ऑफ -1 अलग कर सकता हूँ, कर सकता हूँ।
कर सकता हूं ना। यानी कि किसी भी इमेजिनरी नंबर में से, यानी इमेजिनरी नंबर बोले तो रूट के अंदर नेगेटिव वाला नंबर, किसी भी ऐसे टाइप के नंबर में से आप रूट ऑफ -1 को कभी भी अलग कर सकते हो ना, कर सकते हो। तो ये जो रूट ऑफ -1 आपने अलग किया, इसको बोलते हैं iota. क्या बोलते हैं इसको? iota. और यहीं पे इंट्रोडक्शन हो जाता है उस इमेजिनरी नंबर का। तो आप क्या करते हो, किसी भी रूट ऑफ नेगेटिव नंबर को iota के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हो। किस फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हो? यहाँ पे रूट ऑफ -1 को अगर मैं एक नाम दे दूं, क्या नाम दे दूं? iota. ठीक है, इसको अगर मैं नाम दे दूं iota, तो आप देखिए जितने भी रूट के अंदर नेगेटिव नंबर, जैसे रूट ऑफ -5 है, जैसे रूट ऑफ -10 है, सबको आप iota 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 के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हो। जैसे कि इसको क्या कहोगे, इसको आप कहोगे √5 और iota को लेटर आई से डिनोट कराते हैं, तो √5 iota कह सकते हो। इसको क्या कह सकते हो? √10 iota. सपोज करो आपके पास आ गया रूट ऑफ -4, तो इसको आप क्या कर सकते हो, root of -1 into root of 4 कर सकते हो। तो रूट ऑफ 4 तो आपको पता है 2, पता है ना आपको, 2 प्लस और -2 बोल सकते हो इसको आप। तो इसको आपने iota कहा, तो इसको आप 2 iota या फिर -2 iota भी बोल सकते हो। ठीक है, समझ में आ रही है बात में? ठीक है ना। तो आगे लिखो, iota के बारे में बताते हैं। Here further root of minus a can be expressed as root of -1 into a और -1 root of -1 into root of a, है ना। वेयर, ये भी लिख दो, वेयर यहाँ पे ए को एक रियल नंबर लिया, where a is a real number, where a is a real number. भाई उस माइनस के अलावा जो नंबर है उस वो इमेजिनरी नहीं होना चाहिए, वो तो एक रियल नंबर होना चाहिए ना। Where a is a real number, ठीक है ना। तो क्या लिखा हमने, this root of, ये सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे नोटेबल बात है पूरे चैप्टर की, this root of -1 is called as iota and is denoted by, इसको डिनोट कैसे करते हैं, डिनोटेड बाय लेटर आई। ठीक है, this root of -1 is denoted is called as iota, iota, और इसको किससे डिनोट कराते हैं अपन, लेटर आई से। हो गया यहाँ तक नोट डाउन, ठीक है, इतना नोट डाउन कर लिया सबने। इसको किससे डिनोट कराते हैं हम, iota. अब कुछ एक एग्जांपल ले लो, जैसा अभी जो मैंने आपको एग्जांपल दिए। So for example, एग्जाम्पल, ठीक है। रूट ऑफ जैसे -5 है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, root of -1 into root of 5 लिख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, root of -1 को तो आई बोल दिया ना अपन ने, ठीक है, आई बोल दिया, तो आई इंटू √5 हो गया ये। तो इसको अपन सिंपली क्या बोल सकते हैं, √5 टाइम्स iota या √5 iota, ठीक है। एक एग्जाम्पल और ले लो, जैसे कि कुछ भी ले लो, बोलो रूट ऑफ -15 ले लो, तो इसको मैं लिख सकता हूँ रूट ऑफ -1, सॉरी देखो माइनस बाहर नहीं, माइनस अंदर, root of -1 into root of 15। Further root of -1 की वैल्यू क्या है, iota. iota एक ग्रीक लेटर है बेटा ना, क्या है ये, एक ग्रीक लेटर है। रूट ऑफ 15, अपन इसको लिखते हैं इसे आई की तरह, एक्चुअली ग्रीक लैंग्वेज में ये आई की तरह दिखता है, लेकिन एक्चुअली I है नहीं, दिखता आई की तरह। जैसे अल्फा बीटा जो है ग्रीक लेटर है, अब अल्फा हमारे ए की तरह दिखता है, बीटा हमारा बी की तरह दिखता है, लेकिन एक्चुअली है तो ना हम इंडियन, मतलब हम इंग्लिश लैंग्वेज में उसको ए बी की तरह फटाफट लिख देते हैं, लेकिन उसके जो स्ट्रक्चर है, बनावट है, वो थोड़ी डिफरेंट है ए से और बी से। सिमिलरली इस iota की भी बनावट अलग है, बट चलो हम इंग्लिश लैंग्वेज में जब उसको लेके आते हैं उस लेटर को तो हम आई लिख देते हैं, ठीक है ना, क्लियर है। तो ये दो एग्जाम्पल्स काफी हैं। अच्छा ये माइनस नहीं है, ये तो मैंने ऐसे ही वो लगाया है ना, ये दो एग्जाम्पल्स, ठीक है। तो ये √15 iota हो गया और ये √5 iota हो गया। यहाँ तक सारी बातें क्लियर हैं सबको, ठीक है। चलिए तो अब एक बार एनसीईआरटी का रेफरेंस लेते हैं और एक्सरसाइज, ये तो हो गया जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ चैप्टर, ये तो हो गया जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ चैप्टर की कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होते हैं क्या होते हैं। अब एक्सरसाइज 1 के अंदर हमको क्या क्या चीजें सीखनी है उसके बारे में सीखते हैं ना, ठीक है। ठीक है, अब कॉम्प्लेक्स नंबर्स की डेफिनेशन लिखो। ये तो अपन ने iota क्या होता है ये बता दिया, ये तो अपन ने क्या बता दिया, iota क्या होता है। अब नीचे हेडिंग डालो कॉम्प्लेक्स नंबर्स, कॉम्प्लेक्स नंबर्स। तो लिखिए कॉम्प्लेक्स नंबर की एक सिंपल डेफिनेशन है, a number of the form, कर देते हैं, बंद कैसे हो गया, a number of the form, a number of the form, कौन सी फॉर्म का नंबर, देखो कॉम्प्लेक्स नंबर को लेटर Z से डिनोट कराते हैं, किससे, लेटर Z से डिनोट कराते हैं। और किस फॉर्म का नंबर होता है, ये कुछ इस टाइप का नंबर होता है, a plus I B भी लिखते हैं, a plus I B भी लिखते हैं, या बुक में x plus I Y लिखा हुआ है वो चेक कर लेता हूँ मैं। कई जगह a plus I B की फॉर्म में लिखा रहता है और कई बार नहीं, a plus I B की फॉर्म में ही, ठीक है, करेक्ट। किसी किसी बुक में x plus I Y की फॉर्मेट में भी है, a और b की जगह x और y ले लेते हैं ना। तो a number of the form a plus I B is called a complex number. इस फॉर्मेट का कोई भी नंबर होगा ना, उसको अपन क्या कहेंगे, क्या कहेंगे उसको, उस नंबर को अपन क्या कहेंगे बोलो, कॉम्प्लेक्स नंबर कहेंगे।
इस फॉर्म का जो भी नंबर होगा is called a complex number. और इस कॉम्प्लेक्स नंबर को डिनोट किया जाता है लेटर z से, and it is denoted by letter z। ठीक है, it is denoted by letter z, capital letter नहीं, सॉरी स्मॉल लेटर z। वैसे कैपिटल स्मॉल ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, बट जनरली स्मॉल है तो स्मॉल ही लगाओ आप। And it is denoted by small letter z। ठीक है, ठीक है क्या? That is, मैं क्या लिख सकता हूँ, that is z equal to a plus I b type का कोई भी नंबर क्या हो जाएगा, मेरा कॉम्प्लेक्स नंबर हो जाएगा। यहाँ तक सारी बात क्लियर हो गई। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं इसका भी, कैसे a plus I b type का कोई भी नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर है। हो गया, यहाँ तक लिख लिया आपने, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी रूट ऑफ -5 और ये सब ले रहे थे ना, उसके अलावा नंबर लो। जैसे कि मैंने लिखा, देखो दो तीन नंबर ले लेता हूँ मैं, Z1 ले लो, पहला नंबर ले लो। जैसे मैंने लिख लिया 3 + 2i, 3 + 2i। अच्छा, एग्जाम्पल से पहले एक चीज और लिखो कि यहाँ पे ये जो a है ना, a, ये जो a है ना, ये कहलाता है इस कॉम्प्लेक्स नंबर का रियल पार्ट। क्या कहलाता है? Real number. इस कॉम्प्लेक्स नंबर का रियल, इसमें दो पार्ट होते हैं, एक होता है रियल पार्ट और एक होता है इमेजिनरी पार्ट। तो ये तो कहलाता है रियल पार्ट, और जो b है ना, इसको क्या कहा जाता है? Imaginary part. हालांकि a और b दोनों रियल नंबर, सब ध्यान से सुनना, z equal to a plus I b में a भी एक रियल नंबर है और b भी एक है, दोनों रियल नंबर, लेकिन पार्ट्स की बात करी जाए तो ये रियल पार्ट है और वो इमेजिनरी पार्ट है। तो b खुद एक रियल नंबर है, लेकिन कॉम्प्लेक्स नंबर का वो इमेजिनरी पार्ट है, और a तो रियल नंबर भी है और पार्ट भी रियल है। समझ में आ गई बात? तो ये बात लिख लेते हैं पहले, फिर एग्जाम्पल करते हैं। तो it is denoted by letter z, that is z equal to a plus I b, ये लिख लिया। वेयर ये बात लिख लो यहीं पे ही, where a and b are real numbers, where a and b are what? Real numbers. तो a और b दोनों रियल नंबर्स होंगे यहाँ पे, 2 3 4 √2 √5, ये जितने भी रियल नंबर्स होते हैं ये हो सकते हैं ना। Also a is called the real part, a is called the real part of the complex number z, of the complex number z, Complex number z का ये रियल पार्ट कहलाता है, and b is called the imaginary part, b is called the imaginary part. इसका introduction खत्म होगा, फिर मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज बताऊंगा। कई बार है ना, जो मैथ्स के टीचर्स हैं आपको -6 को +6 इक्वल प्रूव करके बताते हैं, कुछ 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 करके, -3 को +3 प्रूव करके बताते हैं, कुछ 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 करके। वो आज से पहले आप नहीं समझोगे कि -3 को 3 के इक्वल कैसे प्रूव कर दिया। अभी कॉम्प्लेक्स नंबर सीख गया ना, तो अभी आपको बताएंगे वो करते कैसे हैं एक्चुअली, और ये होता भी है क्या, -3 3 के इक्वल होता है क्या, सबसे पहली बात ये। और अगर नहीं होता तो फिर वो कैसे अपने को बेवकूफ बना रहे हैं, कैसे हमको करके बताते हैं। वो कहते हैं देखो जादू है ये, मतलब वो जादू बोल के इसको डिनोट कराते हैं, बट आप समझ पाते हो कि जादू जैसी कोई चीज नहीं होती। सब क्या होता है, कुछ ना कुछ टेक्निक होती है हर एक चीज के पीछे। तो वो कौन सी टेक्निक है जिससे वो -6 को 6 के बराबर प्रूव कर देते हैं, ठीक है ना। आपके स्कूल में भी करवाया होगा कभी किसी टीचर ने, या कभी किसी ऐसे टीचर ने, या आजकल सोशल मीडिया का जमाना है वहां पे भी आपने देखा होगा। B is called the imaginary part of the complex number z। ये लिख लिया यहाँ तक भाई। A is called the real part of the complex number z and B is called the imaginary part of the complex number z। अब लो एग्जाम्पल, एक आध एग्जाम्पल लो। एग्जाम्पल जैसे कि z1, पहला एक रियल कॉम्प्लेक्स नंबर लो, जैसे मैंने लिख लिया, कुछ भी ले लो, 3 + 3 + 2 iota ले लिया मैंने। क्या ले लिया मैंने, 3 + 2 iota। तो आप चेक करो यहाँ पे 3 और 2 जो है रियल नंबर्स हैं दोनों, 3 भी एक रियल नंबर, 2 भी। तो इसमें मैं क्या कहूंगा कि हेयर 3 तो क्या कहलाएगा मेरा real part, 3 is the real part, 3 is the real part, ठीक है। एंड ये 2 क्या कहलाएगा, 2 is the imaginary part. समझ पा रहे हो? जो आई के साथ लगा हुआ है उसको क्या कहेंगे, इमेजिनरी पार्ट, और जो 3 के साथ, जो मतलब आई के साथ नहीं लगा हुआ है उसको क्या कहेंगे हम, रियल पार्ट, ठीक है, इमेजिनरी पार्ट। हो गया यहाँ तक। लो एक एग्जांपल और लो, अब उसमें बताना रियल पार्ट कौन सा है, रियल नॉन रियल पार्ट, यानी इमेजिनरी, नॉन रियल भी कह सकते हो आप, है ना। जो इमेजिनरी है उसको क्या कह सकते हैं, नॉन रियल, ठीक है। तो Z2 ले लो, जैसे कि मैंने कहा √7 प्लस √6 iota. तो देखो जो √7 है जो आई के साथ नहीं लगा हुआ है वो क्या हो जाएगा मेरा रियल पार्ट here. ये चीज भी हमने पढ़ी है कि √7 भी एक रियल नंबर है, √7 को भी रियल नंबर कहोगे भाई, है ना। √7 is the real part and √6 क्या हो जाएगा मेरा imaginary part, is the imaginary part.
ठीक है, अब एक नंबर जो हमने ऊपर इमेजिनरी नंबर्स का जनरल इंट्रोडक्शन किया अभी, root of -5, root of -6 ऐसे नंबर किया था ना, बताओ उसको कन्वर्ट करके बताते हैं। जैसे कि Z3, कोई भी उनमें से एक नंबर ले लो, ऊपर एक एग्जाम्पल दिए थे ना अपन ने, उनमें से कोई भी एक नंबर लो, बोलो। जैसे रूट ऑफ -15 ले लिया मैंने, क्या ले लिया, रूट ऑफ -15। तो रूट ऑफ -15 भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर है या नहीं, उसको मैं देखने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखो रूट ऑफ -15 को मैं क्या लिख सकता हूँ, ध्यान से देखना, मैं इसको क्या लिख पाया था ऊपर, क्या लिख पाया था मैं इसको 15 iota और रूट 15 iota लिख पाया था ना, रूट 15 iota लिख पाया था। और रूट 15 iota को मैं देखना क्या लिख सकता हूँ, 0 plus root 15 iota, yes और नो, 0 प्लस रूट 15 iota लिख सकता हूँ, बोलो। तो अब मुझे बताओ यहाँ पे कौन सा रियल पार्ट है और कौन सा इमेजिनरी पार्ट है, बताओ। हेयर 0 तो हो जाएगा मेरा क्या, रियल पार्ट, यस और no, 0 is the real part, and ये जो रूट 15 है ये क्या हो जाएगा मेरा इमेजिनरी पार्ट, यस और नो। ठीक है, अब इस नंबर में खास बात है, देखो इन नंबर्स में तो क्या हो रहा था, रियल पार्ट भी कुछ था और इमेजिनरी भी कुछ था, रियल भी कुछ था इमेजिनरी भी कुछ था। इसमें रियल तो कुछ है ही नहीं, जीरो मतलब नथिंग, तो रियल तो कुछ है ही नहीं और इमेजिनरी है जो भी है। तो ऐसे नंबर को बोला जाता है प्योर इमेजिनरी नंबर। क्या बोला जाता है, प्योर, जिसमें रियल पार्ट ही मौजूद ना हो या हो तो जीरो हो, तो उसको नंबर, अच्छा नेगेटिव हो तो भी उसको प्योर नहीं कहेंगे। मान लो यहाँ पे जीरो की जगह -3 होता तो भी आप प्योर इमेजिनरी नहीं करते, क्योंकि नेगेटिव भी है तो सही ना, कुछ भी ना हो मतलब जीरो हो, तो हम क्या कहेंगे ऐसे नंबर को, क्या कहेंगे, प्योर इमेजिनरी नंबर। लिखो here 0 is the real part and root 15 is the imaginary part. So root of -15, root of -15 will be called as a, definition लिखने की जरूरत नहीं ना। देखो भाई कोई पूछे कि प्योर इमेजिनरी नंबर क्या होगा, तो इस एग्जांपल से समझ गए ना, जिसमें रियल पार्ट जीरो हो, है ना, will be called as pure imaginary number. अच्छा कॉम्प्लेक्स नंबर तो ये है क्योंकि a plus I B की फॉर्मेट में ये रिप्रेजेंट हो गया ना, देखो a plus I B की फॉर्मेट में रिप्रेजेंट हो गया तो कॉम्प्लेक्स नंबर तो ये है। लेकिन कॉम्प्लेक्स नंबर भी फिर एक तरीके से दो टाइप्स के हो गए, एक तो प्योर इमेजिनरी कॉम्प्लेक्स नंबर और अभी मैं दूसरा बताने वाला हूँ प्योर रियल। जैसे इसके बाद अगला एग्जाम्पल लेंगे pure imaginary. So root of -15 will be called as pure imaginary complex number, pure imaginary complex number, जिसमें रियल पार्ट जीरो हो जाए, रियल पार्ट ए, जैसे a plus I B था ना, ए तो रियल पार्ट था और बी इमेजिनरी पार्ट था, तो रियल पार्ट अगर जीरो हो जाए तो वो प्योर इमेजिनरी कॉम्प्लेक्स नंबर कहलाएगा। ठीक है, एग्जाम्पल के माध्यम से हमने समझा, कोई डेफिनेशन नहीं लिखी, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो अब Z4 ले लो, उसका जस्ट उल्टा, ध्यान से देखना, मैंने ले लिया मैंने ले लिया 7, क्या ले लिया? 7। कोई कहे सर 7 भी कॉम्प्लेक्स नंबर है, हम तो ये सीखे थे कि 7 रियल नंबर है। तो any real number can be represented as complex number. आज तक जितने भी दुनिया में हमने रियल नंबर सीखे ना 10th class तक, उसको अब अपन कॉम्प्लेक्स नंबर का रूप दे सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कैसे? Let's see, इसको मैं लिख सकता हूँ 7 प्लस 0 iota, यस और नो। उसमें उसको 0 ले लिया, उसमें इसको 0 ले लिया, इसमें इसको 0 ले लो, रिप्रेजेंट तो हो गया ना ए प्लस आई बी की फॉर्म में। अरे ए और बी रियल नंबर्स कहते हैं ना आपने, तो 0 रियल नंबर नहीं है क्या? इधर भी 0 रियल नंबर है भाई। ए प्लस आई बी में a and b can be any real number, तो आप किसी भी नंबर को कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट कर पाए ना, जिसमें प्योरली इमेजिनरी पार्ट था उसको भी कर पाए, और जिसमें प्योरली रियल पार्ट था, 7 तो प्योर रियल है ना, उसको भी कर पाए। तो इसमें क्या लिखूंगा मैं, 7 प्लस 7 प्लस 0 iota के रूप में इसको रिप्रेजेंट कर पाया। तो अब मुझे बताओ हेयर कौन तो होगा इमेजिनरी पार्ट और कौन होगा रियल पार्ट। लिखो लिखो बेटा, मैं जगह बनाऊं थोड़ी सी। तो हेयर जो पहला पार्ट है 7, इसको क्या कहेंगे? Real part. 7 is the real part, and बाद वाला जो आई के साथ जुड़ा हुआ है, क्या जुड़ा हुआ है? 0, 0 is the imaginary part. तो डिफरेंस क्या है? पिछली बार 0 रियल पार्ट 0 था, इस बार इमेजिनरी पार्ट 0 है, ठीक है। तो इस नंबर को क्या कहेंगे बताओ? Pure real number is the imaginary part, imaginary part, ठीक है। सो ये वाला जो नंबर है यानी 7, 7 will be called as, 7 will be called as क्या? Pure real complex number, pure real complex number. Complex number तो ये भी है, क्योंकि दुनिया का हर एक रियल नंबर या नॉन रियल नंबर या कैसा भी नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्मेट में अब अपन रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कर सकते हैं ना, ठीक है। यहाँ पे ये वाला नंबर हो जाएगा pure imaginary complex number, underline कर दूं, ये टाइप ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया एक तरीके से, प्योर रियल कॉम्प्लेक्स नंबर। यहाँ तक कोई डाउट? तो Z1, Z2, Z3, Z4 चार कॉम्प्लेक्स नंबर्स का एग्जाम्पल लिया, जिसमें से Z1 और Z2 तो क्या था, मिक्स में था ना, तो वो प्योर इमेजिनरी था ना वो प्योर रियल था, उसमें A भी कुछ था और B भी कुछ था। जबकि इसमें क्या है, Z3 and Z4 में दोनों में से एक जीरो हो गया, तो जिसमें रियल पार्ट जीरो हो गया वो प्योर इमेजिनरी कॉम्प्लेक्स नंबर, जिसमें इमेजिनरी पार्ट जीरो हो गया उसमें प्योर रियल कॉम्प्लेक्स नंबर है, लेकिन कॉम्प्लेक्स नंबर तो दोनों ही है और ऊपर वाले दोनों तो है इसी Z1 Z2। Is this clear है कि यहाँ तक कोई दिक्कत? ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया, यहाँ पे देखो ये सब इसमें लिखा हुआ है, रियल पार्ट डिनोटेड। अच्छा हाँ, ये चीज लिखना भूल गए, रियल पार्ट को अपन ऐसे डिनोट कराएंगे री जेड, और इमेजिनरी पार्ट को अपन ऐसे डिनोट कराएंगे IMZ। जैसे सपोज करो मैंने लिखा, स्क्रीन पे देखो 3 + 2i, तो मैं क्या कह दूंगा री, जैसे ये जेड है मान लो, है ना, तो री ऑफ जेड क्या हो जाएगा 3, और I am of Z क्या हो जाएगा 2, -2 नहीं 2, -2 क्यों, ठीक है ना। तो रियल पार्ट या तो पूरा लिख दो रियल पार्ट ऑफ जेड, या शॉर्ट में लिख दो री जेड, और अगर इमेजिनरी पार्ट पूरा लिखो तो ठीक है, नहीं तो फिर शॉर्ट में लिख दो IMZ। Clear है, ठीक है ना। ये चाहो तो आप वहां पर कहीं लिख देना, रियल पार्ट जहां भी अपने नोट्स लिखे उसको शॉर्ट में क्या लिखते हैं अपन, री जेड। भाई शॉर्ट में इतना बड़ा लिखे हैं रियल पार्ट ऑफ जेड, तो शॉर्ट में क्या लिख देते हैं री जेड, और इमेजिनरी पार्ट को लिख सकते हैं IMZ। Z मतलब वो नंबर जिसका आप इमेजिनरी पार्ट की बात कर रहे हो। Okay fine. अब इसके बाद अलजेब्रा ही होना चाहिए वैसे तो, फिर भी देख लें। अच्छा, equality of real numbers, next topic डालो, नेक्स्ट टॉपिक डालो, equality of complex numbers, not real numbers, equality of complex numbers. देखो मैं आपको कोशिश करता हूं कि आपके NCERT के सीक्वेंस में आपको पढ़ा सकूं, नहीं तो देखो कॉम्प्लेक्स नंबर बहुत वास्ट टॉपिक है और इस साल आपके इतनी डिटेल में नहीं है, 11th 12th में आपके स्कूल लेवल में इतना डिटेल में नहीं है, कॉम्पिटिशन लेवल में बहुत ज्यादा डिटेल में ही है। मैं कॉम्पिटिशन लेवल वाला नहीं पढ़ा रहा हूँ क्योंकि नया चैप्टर है, बेसिक लेवल पे पढ़ाना चाह रहा हूँ। दूसरी बात, आपके NCERT के सीक्वेंस में भाई एक्सरसाइज 1 में कितना कितना है, फिर एक्सरसाइज 2 में कितना कितना है। एक कई टीचर्स क्या करते हैं, पूरा कॉम्प्लेक्स नंबर एक साथ पढ़ा देते हैं, थर्ड के टॉपिक पहले ले लिया, एक्सरसाइज 2 का टॉपिक पहले ले लिया और फिर NCERT करते हैं, तो कुछ पल्ले नहीं पड़ता वहां पे क्योंकि नया टॉपिक है ना। पुराने टॉपिक्स में आप ये काम कर सकते हो कि पूरी थ्योरी एक साथ पढ़ा दी। मैं कोशिश करता हूँ कि आपके एक्सरसाइज अभी जैसे 5.1 है, 5.1 का इंट्रोडक्शन चल रहा है एक तरीके से, उसमें किस किस टाइप के क्वेश्चन है और वो भी सीक्वेंस में। जैसे अभी देखो सबसे पहले कॉम्प्लेक्स नंबर का इंट्रोडक्शन था तो मैंने इंट्रोडक्शन कराया, उसके बाद फिर इक्वालिटी आ गई तो मैं इक्वालिटी का एग्जाम्पल भी अभी बता दूंगा, फिर अभी अलजेब्रा आएगा, ठीक है। तो चलो इक्वालिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स की बात करते हैं। देखिए बेटा, दो कॉम्प्लेक्स नंबर बराबर कब कहे जाएंगे? दो कॉम्प्लेक्स नंबर, अभी कॉम्प्लेक्स नंबर क्या है सबको पता चल गया ना, a plus I B format के सारे नंबर्स कॉम्प्लेक्स और दुनिया का कोई भी नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जा सकता है। ओके, अब दो कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल कब कहे जाएंगे? बड़ी सरल सी बात है, लिखिए, two complex numbers are said to be equal, are said to be equal, two complex numbers are said to be equal। दो कॉम्प्लेक्स नंबर को इक्वल कब कहेंगे? इफ, अच्छा कॉम्प्लेक्स नंबर कौन से वो तो लिखो, रुको कॉम्प्लेक्स नंबर कौन से वो लिखो, थोड़ा सा इसको शिफ्ट करो आगे, Two complex numbers कौन कौन से, जैसे कि एक नंबर ले लो z1 equal to a plus I b, जो हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, एंड दूसरा ले लेता हूं मैं z2 और इसको मैं a b ले लिया तो उसको ले लेता हूं सी डी, है ना, c plus I D। कोई दिक्कत है? तो एक कॉम्प्लेक्स नंबर ले लिया मैंने z1 जिसका फॉर्मेट लिख दिया मैंने a plus I B, और दूसरा लिख लिया मैंने z2 c plus I D। Is this clear? अच्छा देखो, कोई भी नई चीज पढ़ते हैं ना तो पढ़ने के बाद पहली चीज ये आती है उसकी इक्वालिटी और उसका अलजेब्रा। अभी जैसे अभी आप ये पढ़ रहे हो 12th class में नई चीज पढ़ोगे मैट्रिक्स एंड डिटरमिनेंट्स, पढ़ाते ही मैं बताऊंगा कि अब मैट्रिक्स इक्वल कब होती है, मैट्रिक्स का अलजेब्रा कैसे करते हैं। अलजेब्रा मतलब समझते हो, जोड़ बाकी गुणा भाग। तो नई चीज पढ़ा दी क्योंकि मैथ्स पढ़ रहे हैं, मैथ्स का मतलब एक जोड़ बाकी गुणा भाग। तो अपन ने जब रियल नंबर पढ़े थे बचपन में 3 4 5 ये नंबर्स होते हैं, तो फिर अगली चीज टीचर ने जोड़ बाकी करना सिखाया नहीं सिखाया, तो अभी नई चीज पढ़ ली आपने, तो अगला इक्वालिटी के बाद अगला टॉपिक ये आएगा। इक्वालिटी पहले आएगी कि दोनों को बराबर कब कहेंगे और बराबर नहीं है कब कहेंगे, ठीक है। उसके बाद उसको जोड़ेंगे कैसे, घटाएंगे कैसे, भाग कैसे देंगे, इंटू कैसे करेंगे, सारी बात, ठीक है ना। तो इक्वालिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स लिख दिया। Two complex number z1 equal to a plus ib and z2 equal to c plus id are said to be equal. कब उनको इक्वल करते हैं, कब उनको इक्वल कहा जाता है? इफ, देखो मैं एक चीज लिख रहा हूं IFF, आप कहोगे सर if की स्पेलिंग तो IF होती है, आप कहोगे इफ की स्पेलिंग तो IF होती है। अब होता है मैथ्स में एक वर्ड होता है इफ, इसका मतलब पता है क्या होता है? मैं ब्रैकेट में लिख देता हूं, आगे के लिए जब मैं कहूंगा तो समझ जाना इसका मतलब ये है, if and only if, if and only if. अच्छा sir if and only if का क्या मतलब है, ध्यान से सुनना। देखो अब पूरा लैंग्वेज का खेल है आगे। एक तो मैं कह दूं इफ और मैं कह दूं if and only if, मैंने कहा अगर ऐसा हो जाए तो, अगर ऐसा हो जाए तो ये होगा ना, that means अगर ऐसा हो जाए तो ऐसा होगा, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ये ना हो फिर भी वो हो जाए, मतलब दूसरे कंडीशन से भी वो चीज हो सकती है। समझ में आई बात? नहीं आई? देखो मैंने कहा कि अगर शिवम पढ़ाई करे तो पास हो जाएगा, तो इसका मतलब ये थोड़ा ना कि शिवम पढ़ाई नहीं करेगा तो वो पास नहीं होगा। हाँ, जो मैंने कहा वो बात भी सत्य है, जो मैंने कहा वो बात भी सत्य है कि शिवम पढ़ाई करेगा तो पास हो जाएगा, तो ये तो है इफ वाला केस। इसके रिजल्ट्स ये हैं कि वो पढ़ाई करेगा पास हो जाएगा, लेकिन इसके ये रिजल्ट्स भी हो सकते हैं कि वो पढ़ाई ना करे फिर भी वो पास हो जाए किसी भी तरीके से, ठीक है ना। लेकिन अगर मैंने if and only if लगा दिया तो इसका मतलब है जो मैं बात कह रहा हूं उसी से वो रिजल्ट आएगा और किसी बात से वो रिजल्ट नहीं आएगा। ये फर्क होता है इफ में और if and only if में। इफ में उस रीजन का वो रिजल्ट होता है और बाकी रीजंस का भी वो रिजल्ट हो सकता है। If and only if में जो मैंने बात कही उसका ही वो रिजल्ट होगा। तो मैंने कहा if and only if he will study then only he will pass, कि जब वो पढ़ाई करेगा तो ही पास होगा। तो अब वो अगर इसके अलावा इसका उल्टा काम करे या कोई और काम करे तो वो पास नहीं होगा।
ठीक है, इसको अपन क्या बोलते हैं, if and only if, और शॉर्ट में क्या बोलते हैं मैथमेटिकल लैंग्वेज में, if I double F. और इसका एक और रिजल्ट होता है बेटा, इसका एक और रिजल्ट होता है, जब I double F हो जाता है ना, तो इसका ये रिजल्ट होता है कि जो बात मैं कह रहा हूं उससे ये रिजल्ट आएगा, तो इस रीजन से फिर ये रिजल्ट आएगा, मतलब उल्टा अप्लाई हो जाता है। वाइसी वर्सा जिसको अपन कहते हैं, वाइसी वर्सा कहते हैं ना भाई, ये घटना हुई तो उसका रिजल्ट ये घटना है। लेकिन अगर इफ लगा हुआ है तो उल्टा नहीं आ सकता, लेकिन इफ लगा हुआ है यानी if and only if लगा हुआ है तो फिर उसका उल्टा क्या हो जाता है कि अगर वो घटना हो गई तो फिर ये घटना भी हो सकती है। Is this clear? यानी कि अगर वो पास हुआ है तो 100% उसने पढ़ाई करी थी, अगर if and only if लगा हुआ है तो। और if and only if नहीं लगा हुआ तो उसने वो पास हो गया तो हो सकता है उसने पढ़ाई ना भी करी हो। समझ में आई ना बात? जो रीजन है वो रिजल्ट बन जाए और जो रिजल्ट है वो रीजन बन जाए, ऐसा कब संभव है? जब if and only if लगा हुआ है, नहीं तो वो संभव नहीं है। ठीक है, क्लियर है? कौन बाहर कोई खड़ा है क्या? आपकी नजर बाहर जा रही है। आ जाओ भाई, आ जाओ, अंदर आ जाया करो। हाँ आ जाओ, अरे आओ ना, बैठो तो सही। Are said to be equal if and only if, तो फिर अलजेब्रा कल ही सीखेंगे, आज इक्वालिटी पे खत्म करते हैं और कल से टाइम पे आओगे आप लोग, है ना? ठीक है। Are said to be equal if and only if A equal to C and B equal to D। क्या समझे, क्या समझे भाई, क्या समझे? कुछ समझे क्या? बोलो, कुछ समझे क्या ये पढ़ के? बताओ बताओ शिवम, क्या समझे कि दो कॉम्प्लेक्स नंबर बराबर कब हैं? जब उनका रियल पार्ट उसके रियल पार्ट के बराबर है और उसका इमेजिनरी पार्ट उसके इमेजिनरी पार्ट के बराबर है। और ये if and only if लगा हुआ है। If and only if का मतलब इसके अलावा और कोई शर्त नहीं है, यही शर्त है। और if and only if लग जाता है तो आप उल्टा भी आ सकते हो। That means अगर रियल पार्ट रियल पार्ट के बराबर है और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के बराबर है तो आप उल्टा भी कह सकते हो कि हाँ दो कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल है। भाई सीधा भी कह सकते हो कि दो कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल कब है? जब रियल पार्ट रियल पार्ट के बराबर है और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के बराबर है। और उसका उल्टा भी कैसे कह सकते हो कि अगर रियल पार्ट रियल पार्ट के बराबर है और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के बराबर है तो दो कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल। उसकी उल्टी बात भी कह सकते हो, कहने का मतलब ये। ठीक है, तो लिख लिया यहां तक आपने, if A equal to C and B equal to D। इसके आगे लिखो if and only if, हाँ हाँ ले जाओ अभी तो देखते हैं कितने दिन चलता है, क्योंकि उसने रिपेयर किया है इसका SMPS, देखते हैं फिर। Their corresponding real parts their corresponding real parts are, आज अपने को मिसलेनियस स्टार्ट करनी है क्लास 12th, निकालो आप पहला क्वेश्चन रीड आउट करना स्टार्ट करो विदाउट वेस्टिंग टाइम और पढ़ने की कोशिश करो कितना समझ आया। If their corresponding real parts are equal and their corresponding imaginary parts are also equal, and their corresponding imaginary parts are equal, parts are also equal, are also equal. ठीक है, इसका मतलब that is Z1 equal to Z2। दो कॉम्प्लेक्स नंबर इस एग्जांपल में अपन ने Z1 और Z2 लिए ना, Z1 और Z2 कब, अगर Z1 नहीं ऐसे लिखो, Z1 और Z2 equal है इंप्लाइज, इससे ये रिजल्ट आ रहा है ये वाला जो ऊपर लिखा है मैंने कि A plus C equal to B, A equal to C equal to, वो कैसे रह गया वहां पर, B equal to A equal to C and B equal to D। ये रिजल्ट कब आएगा, जब मुझे ऑलरेडी गिवन होगा कि Z1 equal to Z2 है, साथ में उसका उल्टा भी होगा। साथ में इसका उल्टा कैसे होगा कि अगर ये बात यहां लिखी हुई है, ये बात यहां लिखी हुई है, सेकेंड, अगर ये बात यहां लिखी हुई है तो इसका रिजल्ट ये आ सकता है फिर जो वो बात वहां लिखी हुई है। समझ गए क्या क्या काम है ना? मतलब दोनों एक दूसरे के रीजन एंड रिजल्ट लगे बन सकते हैं, वो इसलिए बनता है क्योंकि if and only if लगा हुआ है वहां पे, तो इसका रिजल्ट ये बन सकता है। समझे कि नहीं समझे बताओ, समझ गए? ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल देखो, अगर मैंने कहा 3 + 3 + 2i बराबर है किसी दूसरे कॉम्प्लेक्स नंबर के, तो दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर भी यही होना चाहिए 3 + 2i। कहने का मतलब है हूबहू शक्ल में सेम होना चाहिए, रियल पार्ट तो रियल पार्ट से मैच होना चाहिए और इमेजिनरी पार्ट पार्ट से मैच होना चाहिए। अब आपको सर ऐसा फिर क्वेश्चन कैसे बनेगा, तो सेम सेम शक्ल के हो गए, तो क्वेश्चन ऐसे बनेगा ना जैसे आपका एग्जाम्पल नंबर 1 है, पढ़ो example number 1 of your NCERT। ये कह रहा है कि 4x plus iota into 3x minus y बराबर है 3 प्लस iota इंटू -6, जहाँ पे x और y real numbers हैं, तो x और y की वैल्यू बताओ। तो यहाँ पे ये कॉम्प्लेक्स नंबर बराबर है इस कॉम्प्लेक्स नंबर के, लेटर से ये z1 है और ये z2। तो दो कॉम्प्लेक्स नंबर कब बराबर होते हैं, जब इसका रियल पार्ट इसके रियल पार्ट के बराबर हो। इसका रियल पार्ट क्या है 4, इसका रियल पार्ट क्या है 3, इसका रियल पार्ट है 4x पूरा, 4 नहीं है, इसका रियल पार्ट क्या है पूरा 4x, और मतलब इसका रियल पार्ट है 4x और इसका रियल पार्ट है 3। एक चीज तो ये स्टैब्लिश हो गई। और इसका इमेजिनरी पार्ट क्या है 3x minus y, और इसका इमेजिनरी पार्ट क्या है -6। तो इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करके, हमने इक्वेशन सॉल्व करना सीखा है ना, हम जैसे x की वैल्यू यहां से निकाल लूं मैं, क्या हो जाएगा 3/4, और उसको यहाँ पुटअप कर दूं मैं तो y की वैल्यू आ जाएगी। तो इन दोनों चीजों को सॉल्व करके we can find the values of x and y। ऐसे क्वेश्चंस आएंगे, इक्वालिटी खुद देगा और कुछ मिसिंग पार्ट निकलवाएगा x और y करके, ऐसे कुछ, ठीक है। कुछ भी नहीं है, रियल पार्ट को रियल पार्ट के बराबर कर दो और इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी पार्ट के बराबर। Algebra of complex number is our next topic which will be study in tomorrow's class, and most probably हम कल आप टाइम पे आएंगे फर्स्ट ऑफ ऑल। एंड दूसरी चीज, अलजेब्रा ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स के अलावा जितनी मतलब एक्सरसाइज 5.1 से पहले पहले जितना भी इंट्रोडक्टरी पोर्शन है सारा कल ही कवर करेंगे। तीसरी इंट्रोडक्शन पार्ट पे नहीं पहुंचेंगे हम, है ना, दो पार्ट्स पे ही, और फिर परसों से एक्सरसाइज, ठीक है। आज इंट्रोडक्शन पार्ट 1 था, कल इंट्रोडक्शन पार्ट 2 है, पार्ट 2 में ही सब खत्म करना है बिफोर 5.1 जो जो भी है। Okay, thank you so much for listening to us, have a nice day, keep learning and bye bye.